हेलो डियर, हमारे जितने भी डियर स्टूडेंट हैं सबको वेलकम करता हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बिहार नर्सेज रजिस्ट्रेशन काउंसिल यानी BNRC के तरफ से GNM first year, GNM second year, GNM third year का जो है एग्जाम हमारे Bio Science का है, जो कि junior general nursing and midwifery first year का है, अक्टूबर 2022 बैच का, यानी जिनका देखिए 75 मार्क्स का टोटल होता है। BNRC यहाँ पे देख सकते हैं पटना, ठीक है। तो सभी चीज़ें हैं, 3 घंटा टाइम होता है, आप लोग जानते हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चन को यहाँ पे एक एक करके देखते हैं। और जो लोग का भी जो है आने वाला समय में एग्जाम है देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत ही अच्छा अच्छा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है, लॉन्ग क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है, ठीक है। तो सभी में ये क्वेश्चन सब आ सकता है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। साथियों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पहला जो प्रश्न है यहाँ पे वो है सब्जेक्टिव, 5-5 नंबर के सभी प्रश्न हैं, ठीक है। पहला प्रश्न है, 3 प्रश्न इसमें दिया गया है और तीनों प्रश्न 5-5 नंबर के हैं, यानी फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो जो है यहाँ पे कितने नंबर का है, 15 नंबर का। तो देख लीजिए यहाँ पे कहता है कि एक्सोक्राइन और इंडोक्राइन यानी बाह्यस्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि के बारे में अंतर बताना था। तो साथियों क्या मैंने नहीं पढ़ाया है? तो बिल्कुल हमने पढ़ा रखे हैं एक्सोक्राइन और इंडोक्राइन दोनों के बारे में, दो बार मैं इस पर वीडियो बनाया हूँ, ठीक है। तो जो लोग हमारे वीडियो को देखे होंगे उनको पता है। बाकी जो दूसरा इसमें प्रश्न है बी नंबर देख सकते हैं, प्रश्न है कि मनुष्य में इंडोक्राइन ग्रंथि को सूचित करें, मतलब कौन-कौन से ऐसे ग्रंथि है जो अंतःस्रावी ग्रंथि है, इसको जो है लिखना था कि कौन-कौन से ग्रंथि, अ, अंतःस्रावी ग्रंथि है, उसको सिर्फ जो है लिस्ट में लिख देना था, ठीक है। तो जो है ये तो कितना आसान है, इसको लिस्ट बना देना था, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं, ये हम करा चुके हैं कि कौन-कौन से अंतःस्रावी ग्रंथि है, कौन-कौन से बाह्यस्रावी ग्रंथि है, ठीक है। चलिए उसके बाद है प्यूट्रिट ग्रंथि के संरचना और कार्यों को लिखें। प्यूट्रिट ग्रंथि अभी हम 2-3 दिन पहले ही पढ़ाए हैं। प्यूट्रिट ग्लैंड जो है पढ़ाए हैं, इससे स्रावित होने वाले सभी हार्मोन के बारे में भी बताए हैं और सभी हार्मोन का क्या-क्या कार्य था हमने बना सबको बनाए, आपको अच्छे से बताए थे प्यूट्रिट ग्लैंड का। तो जो लोग वीडियो 2-3 दिन पहले वाला भी देखे होंगे तो 5 नंबर यहाँ से आ गया और इंडोक्राइन एक्सोक्राइन तो बहुत पहले बता चुके हैं, तो 15 नंबर हमें कंप्लीट पढ़ा चुके हैं, समझ गए। चलिए और आप लोग भी बताइए कम-, ए, कमेंट करके कि मैंने पढ़ाया है नहीं पढ़ाया है, ठीक है। चलिए बाकी यहाँ पे और देखिए, सूक्ष्म जीव के रोकथाम के सिद्धांत का वर्णन करें। देखिए आप एक सूक्ष्म जीवों का कैसे जो है आप रोक, ए, रोकथाम कर सकते हैं, इसको लिखना था। तो क्या आप लोग नहीं जानते हैं कि दो तरीका से जो है सूक्ष्म जीवों को रोका जा सकता है। एक होता है आपका, ए, क्या फिजिकल मेथड और एक होता है आपका कौन सा मेथड, एक फिजिकल मेथड होता है और एक केमिकल मेथड होता है। तो ये चीज़ आप नहीं जानते हैं, बिल्कुल हमें पढ़ा चुके हैं अच्छे से। तो 5 नंबर ये भी है। उसके बाद यहाँ पे अंतर स्पष्ट करना है विसंक्रमण और निर्जीवाणुकरण। अब देखिए तो ये जो है ये भी हम पढ़ा चुके हैं, समझ गए। चलिए उसके बाद देखिए, बीज संक्रमण एवं निर्जीवाणुकरण में नर्स के उत्तरदायित्व को लिखें। नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी लिखना है, किसी भी बीज संक्रमण और निर्जीवाणुकरण को करते समय नर्स का क्या-क्या उत्तरदायित्व होता है इसको लिखना था। तो ये तो इजी है, नर्स के क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी हो सकता है किसी भी चीज़ में, हम आपको न जाने कितना बार बता चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बीज संक्रमण है और निर्जीवाणुकरण है, तो दोनों के हिसाब से जो है नर्स के उत्तरदायित्व को लिखना था। तो ये भी क्वेश्चन बहुत ही आसान है, पंद्रह नंबर का, समझ गए। तो टोटल तीस नंबर, ये कितना आसान है आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। और ये मैंने पढ़ाया है, आप लोग जाके प्लेलिस्ट में देखिएगा कि मैंने बायो साइंस वाला में ये दोनों क्वेश्चन हम बताए हैं कि नहीं बताए हैं। और नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, जिस प्रकार से नमूना एकत्रित करने में जो नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी लिखते हैं, उसी प्रकार से जो है यहाँ भी बीज संक्रमण और निर्जीवाणुकरण में नर्स के उत्तरदायित्व को लिखना था, समझ गए। तो ये पंद्रह नंबर जो दिमाग लगाएंगे लिखेंगे, नहीं दिमाग लगा पाएंगे नहीं लिखेंगे, क्योंकि हम पढ़ा चुके हैं, समझ गए। चलिए आप लोग कमेंट करके बताइए। अब यहाँ पे आइए, आपका आप सब्जेक्टिव प्रश्न में जो है ऊपर एक ख़त्म होता है पंद्रह, पंद्रह तीस नंबर। अब यहाँ पे ट्रू फॉल्स देखिए जो कि दस नंबर का है, ठीक है। कितने नंबर का है, पंद्रह नंबर का है, डेढ़ डेढ़ नंबर का एक एक प्रश्न है, समझ सकते हैं। तो देख लीजिए आपके सामने है। पहला प्रश्न क्या है, मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितना होता है, तीन सौ होता है, तो गलत है, पहला गलत हो जाएगा। दूसरा यहाँ पे आप लोग देखिएगा, दूसरा क्या है कि मलाशय की लंबाई पाँच इंच होती है, दूसरा बी, तो बिल्कुल सही है। ये जो है मलाशय का जो रेक्टम का लंबाई होता है वो फाइव इंचेज होता है, ठीक है, सही है। टॉन्सिल एक लिम्फॉइड ऊतक है, तो बिल्कुल सही है। टॉन्सिल क्या है, एक लिम्फॉइड ऊतक है, ये बातें सही है। श्रोणी गुहा गुंबद के आकार की होती है, तो ये भी सही है, श्रोणी गुहा जो है गुंबद के आकार की होती है, ठीक है। उसके बाद एरिथ्रोसाइट आरबीसी का दूसरा नाम है, तो बिल्कुल सही है, एरिथ्रोसाइट ही जो है आरबीसी का दूसरा नाम है, ठीक है। शरीर में एंजाइम्स का कोई कार्य नहीं होता है, तो बिल्कुल गलत है, शरीर में तो एंजाइम का बहुत सारा कार्य होता है, ठीक है। तो आप लोग समझ लीजिए कि शरीर में एंजाइम्स का बहुत कार्य होता है। यहाँ पे दिया है कि क्या शरीर में एंजाइम्स का कोई कार्य नहीं होता है, तो ये गलत हो जाएगा, होता है कार्य, समझ गए। तो पहला गलत, उसके बाद चार लगातार सही, और जो है पांचवा जो है छठा जो है एक गलत हो जाएगा, ठीक है। देखिए अभी तक जो हम ये ट्रू फॉल्स बता रहे हैं ना, इस ट्रू फॉल्स में जो है बहुत लोग जो है क्या किए हैं, गलत किए हैं, ठीक है। अगर आप लोग मेरे बायो साइंस के ट्रू फॉल्स वीडियो देखे होंगे तो उनको जो है ये सब क्वेश्चन बहुत आसान होगा। जाके ट्रू फॉल्स वाला मेरा वीडियो देखिएगा, पता चल जाएगा, ठीक है। इक्कीस से बाईस वाले सेशन में जो हमने प्लेलिस्ट बना कर रखा है, ठीक है। अगर नहीं देखेंगे तो फिर नहीं बनेगा, समझ गए। मैं जितना कराया हूँ, जितना पढ़ाया हूँ अभी तक, वो सब मेरे ही अंदर से है। जो लोग अगर एक एक वीडियो को मेरे देखे होंगे उनको पता है कि सच में वहीं से है, ठीक है। मानव हृदय में चार कोष्ठक चार चैम्बर होता है, सही है। पेट में सल्फ्यूरिक एसिड होता है, गलत है। पेट में कौन होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, एच सी एल होता है, ठीक है। चलिए, फीमर शरीर के सबसे बड़ी अस्थि है, तो सही है, समझ गए। चलिए ये हो गया आपका ट्रू फॉल्स खत्म, पंद्रह नंबर, पंद्रह पंद्रह पैंतालीस नंबर। अब यहाँ पे पंद्रह नंबर का और सब्जेक्टिव है शॉर्ट क्वेश्चन, ठीक है, देख लीजिए चार में तीन का जो है यहाँ पे जवाब देना है। मैं मेटाबॉलिज्म भी पढ़ा चुका हूँ, स्टरलाइजेशन भी पढ़ा चुका हूँ, ठीक है, और प्यूट्रिड ग्लैंड भी पढ़ा चुका हूँ, तीनों पढ़ा चुका हूँ, तीन का ही जवाब देना था, समझ गए। तो ये जो है पंद्रह नंबर यहाँ पर आपका आ चुका है। जो जो मैं बता रहा हूँ जाके आप लोग सिर्फ मेरे प्ले लिस्ट को देखिए, पता चल जाएगा कि हम पढ़ाए हैं या नहीं पढ़ाए हैं, समझ गए। चलिए अब यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर चुनना है, ये भी पंद्रह नंबर का है, दस सवाल है, डेढ़ डेढ़ नंबर का एक है, ठीक है, यानी मल्टीपल चॉइस है, ठीक है। देख लीजिए आँख की अनुषंगी संरचना मतलब एसेसरी स्ट्रक्चर ऑफ आई कौन है, तो देखिए लेंस, कोरोइड, स्क्लेरा, ये सब तो जो है मेन स्ट्रक्चर है आँख का। एसेसरी स्ट्रक्चर में ये पलक है, समझ गए, तो ये ए वाला सही होगा। ओके, अंडाशय का आकार कैसा होता है, देखिए यहाँ पे यहाँ पे जो है ए पूछा है कि शेप पूछा है, तो शेप जो है इसका ओवल के आकार का होता है और अंडाशय ओवरी का, समझ गए ना। बहुत लोग जो है गर्भाशय समझ के ए मार दिए होंगे, जो कि गलत है, समझ गए। गर्भाशय अगर पूछता तब नाशपाती के जैसा होता, समझ गए ना, लेकिन यहाँ पे ओवरी पूछा है, अंडाशय पूछा है, अंडा, तो अंडा से जो है किसका का ओवम के हो जैसा होता है और जिसको हम लोग एलमंड शेप भी बोलते हैं, समझ गए। चलिए उसके बाद आप लोग यहाँ पे देखिएगा कि एक वयस्क व्यक्ति की मूत्र वाहिनी कितनी लंबी होती है, तो ये एक एडल्ट का जो यूरेटर का जो लंबाई होता है वह 25 से 30 सेंटीमीटर होता है, समझ गए ना। जो यूरेटर्स होता है उसका मेजर जो है 25 से 30 सेंटीमीटर होता है एक एडल्ट में, समझ गए। चलिए ट्रेकिया का दूसरा नाम किस नाम से जानते हैं, तो विंड पाइप से जानते हैं, और लैरिंग्स को वॉइस बॉक्स, ठीक है, याद रखिएगा, समझ गए। चलिए अब यहाँ पे नेक्स्ट देखिएगा आप लोग के सामने है कोशिका का पावर हाउस कौन होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है, पता है। कौन जो है ब्लड जमने का कारक नहीं है, ठीक है, तो आप लोग को पता होना चाहिए ब्लड फैक्टर कुल कितना होता है, तो कुल जो है तेरह ब्लड फैक्टर होता है, समझ गए। यहाँ पे दिया है नौ दिया है, तेरह दिया है, बारह दिया है, तो ये नौ भी होगा, तेरह भी होगा, बारह भी होगा, ये तो ब्लड फैक्टर होता ही है। डी ऑप्शन जो है आपका इनमें से कोई नहीं होगा, समझ गए, क्योंकि ये तीनों तो ब्लड फैक्टर होता ही होता है, क्योंकि कुल तेरह फैक्टर होता है, समझ गए, एक से लेकर तेरह तक। तो ऐसे में जो है डी ऑप्शन आपका इनमें से कोई नहीं सही होगा, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिए पेरिकार्डियम किसका आवरण है, तो आप लोग जानते हैं पेरिकार्डियम जो होता है वह पेरिकार्डियम हृदय का सबसे बाहरी भाग है, पेरिकार्डियम, समझ गए। चलिए हृदय हार्ट इसका राइट आंसर होगा। सबके सब जो है हम बता चुके हैं, लेकिन अगर आप गहराई में डीपली में वीडियो को नहीं देखे होंगे तो ऊपर ऊपर निकल गया होगा और आप सोचे होंगे कि हम नहीं पढ़ाए हैं। अभी मैं अपने बुक में जितना मैं आप सभी को बताया हूँ प्लेलिस्ट में, मैंने सबका अध्ययन किया है और सबके मैंने देखा है, तो हम सब बता चुके हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखिए वर्टेब्रा जो कॉलम होता है कितने होते हैं, तैंतीस अस्थियाँ होता है, तैंतीस हड्डी, तैंतीस बोन्स होता है वर्टेब्रम कॉलम में, ठीक है, रीढ़ के हड्डी में, समझ गए।
वह हड्डी जिसे नी कैप कहते हैं, तो पटेला जो होता है इसे नी कैप कहते हैं। पटेला जो होता है ना, इसे नी कैप भी कहते हैं, समझ गए। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, किस ब्लड ग्रुप में एंटीजन नहीं मिलता है? तो जो ओ ब्लड ग्रुप होता है ना, इसमें कोई एंटीजन नहीं होता है। हम कई बार बता चुके हैं लाइव में कि जो एंटीजन ओ में नहीं होता है, ठीक है। चलिए ये हो गया आपका समाप्त। चलिए बहुत आसान आसान ऑब्जेक्टिव था। बाकी जो लोग अभी एग्जाम होने वाले हैं वो लोग अच्छे से देखिए, ये ऑब्जेक्टिव सब अच्छा पूछा गया है यहाँ पे, आपके भी एग्जाम में आ सकता है इस प्रकार से, ठीक है। पहला प्रश्न देखिएगा, डायफ्राम का आकार कैसा होता है? तो डायफ्राम होता है, इसका आकार जो है डोम के आकार का होता है। किस आकार का? डोम के आकार का, समझ गए, याद रखिएगा। किस आकार का? डोम के आकार का। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, श्वेत ग्रंथिया, समझ गए ना, श्वेत ग्रंथिया स्वीट ग्लैंड्स कहाँ पे मिलता है, किस लेयर में त्वचा के? तो ये हम अच्छे से त्वचा वाले में पढ़ाए हैं कि आपके जो है जो एपिडर्मिस होता है, जो त्वचा के ऊपरी वाला लेयर होता है, उसमें कोई ग्रंथि नहीं पाया जाता है, ठीक है। आपके जो डर्मिस होता है, जो त्वचा का रियल त्वचा जिसको बोलते हैं, डर्मिस वाला में जो है विभिन्न प्रकार के ग्लैंड पाया जाता है, ठीक है। तो आपका ये डर्मिस राइट आंसर होगा यहाँ पे, समझ गए क्या होगा? डर्मिस जो है राइट होगा, एपिडर्मिस नहीं होगा, समझ गए। चलिए यहाँ पे क्या होगा? डोम होगा, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, तीसरा है कि vermiform appendix project from, मतलब जो उंडू पूछ जो होता है, जो अपेंडिक्स होता है, कहाँ से निकलता है? तो आप लोग को पता होना चाहिए, यह सिकम से निकलता है। कहाँ से? सिकम से जो है निकलता है, ठीक है ना, याद रखिएगा, सिकम से निकलता है उंडुक पूछ, मतलब वर्मी फॉर्म सिकम से निकलता है, समझ गए। चलिए तीसरा देखिएगा, डैश पित्त का भंडारण है, मतलब कौन है जो पित्त का भंडारण करता है? तो पित्ताशय में ही तो पित्त का भंडारण होता है, ठीक है ना। गोल्ड ब्लैडर जो होता है उसी में ही तो जो है पित्त का भंडारण होता है, समझ गए ना। तो यहाँ पे गोल्ड ब्लैडर होगा, समझ गए। चलिए शरीर के सबसे बड़ी धमनी कौन सा है? तो औरोटा होगा। औरोटा जो होता है यह शरीर के सबसे बड़ी धमनी है, जिसे हिंदी में महाधमनी कहते हैं, समझ गए। महाधमनी सबसे बड़ी धमनी होती है, समझ गए। चलिए ये हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे आप लोग देखिएगा, नेक्स्ट प्रश्न है कि शरीर के सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? पता है आप लोग को, लीवर होता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, रक्त की प्रतिक्रिया होती है। तो देखिए रक्त की जो प्रतिक्रिया होती है ना, जो रिएक्शन रक्त का होता है वो होता है आपका रक्त के रिएक्शन, रिएक्शन जो होता है वह एलर्जिक होता है, समझ गए ना कि कौन सा होता है, एलर्जी होता है। रक्त के रिएक्शन से विभिन्न प्रकार के एलर्जी होता है, जिसमें हेमोलाइटिक एलर्जी भी होता है, जो डिले भी होता है और फास्ट भी होता है, समझ गए। तो हेमोलाइटिक एलर्जी विभिन्न प्रकार के एलर्जी होता है ब्लड के रिएक्शन होने पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा यहाँ पे कि गुर्दे के सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं, तो आप लोग को पता होना चाहिए नेफ्रॉन जो होता है यह गुर्दा के सबसे छोटी क्रियात्मक इकाई होती है, समझ गए। तो ये आपका नेफ्रॉन होगा, ठीक है। डैश ग्रंथि से लार स्रावित होता है, तो जो आपका सैलेवरी ग्रंथ होता है, ग्रंथ ग्लैंड होता है, सैलेवरी, सैलेवरी जो ग्लैंड होता है, इस सैलेवरी ग्लैंड से जो है आपका लार जो है स्रावित होता है, समझ गए। चलिए एक क्वेश्चन हो गया आपका यहाँ पे। लास्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि पैंक्रियाज का भार कितना होता है, तो पैंक्रियाज का जो भार होता है वो आपका होता है सत्तर से लेकर नब्बे ग्राम, समझ गए। सत्तर से लेके नब्बे ग्राम जो है आपका ये राइट आंसर होगा, समझ गए, याद रखिएगा। ओके, चलिए ये हो गया। देखिए कहीं कहीं आपको जो है सत्तर से सौ ग्राम भी लिखा रहता है, तो इसको आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सत्तर से सौ लिखिए, सत्तर से नब्बे लिखिए। एक्यूरेट जो है किसी भी शरीर के अंग जो है एक्यूरेट माना जाता है कि यहाँ से यहाँ तक हो सकता है, क्योंकि सभी में अलग अलग वजन होता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे आप, आप यहाँ पे पाँच नंबर का आपका मैचिंग है, ठीक है। देखिए पहला है पल्मोनरी वेन। अब देखिए पल्मोनरी वेन का मतलब क्या होता है कि पल्मोनरी वेन जो होगा ना, पल्मोनरी से जुड़ा है, मतलब इसमें शुद्ध रक्त होगा, ठीक है। तो देखिए शुद्ध रक्त वाला कौन है, जिसमें ऑक्सीजन जनित होगा, तो यहाँ पे है, तो एक का सी हो जाएगा, सही मिलान किया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा ऑप्टिक नर्व। तो ऑप्टिक नर्व किस काम के है, तो देखने के काम के है, जो कि आँख से रिलेटेड होगा, विजन से, समझ गए, दृष्टि से, ओके। चलिए तीसरा देखिएगा मायोमेट्रियम, यह जो है गर्भाशय के मध्यम परत है, बीच का परत है, तो देखिए यह गर्भाशय वाला मायोमेट्रियम हो जाएगा, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिए ब्रेडिकार्डिया, तो मंद मंद हृदय गति, समझ गए, हृदय गति का स्लो होना, धीमी हृदय गति, यही ब्रेडिकार्डिया कहलाता है, ठीक है। चलिए अर्ध गोलाकार, अब एक बच गया है, तो जो है इसको इससे मिला दीजिए, समझ गए। अब ये जो है पाँच नंबर आपका आसानी से दे दिया। देखिए बहुत आसान ऑब्जेक्टिव था, इस सब के सब हम पढ़ा चुके हैं, हम कितना बार बता चुके हैं कि पल्मोनरी वेन से कल भी बताए थे कि शुद्ध रक्त जो है बहता है, पल्मोनरी वेन आएगा तो पल्मोनरी लगा रहेगा तो वेन में शुद्ध रक्त, अगर पल्मोनरी लगा रहेगा तो धमनी में अशुद्ध रक्त, समझ गए। अगर सीधा रहेगा वेन तो अशुद्ध रक्त और सीधा आर्टरी रहेगा तो शुद्ध रक्त, समझ गए। चलिए तो देखिए।